इंजन की जो लाइफ है वो डिपेंड होती है उसकी सर्विसिंग पे। यदि सर्विस टाइम से पहले कराते हैं तो इंजन की लॉन्ग लाइफ बढ़ती है, लेकिन सर्विस यदि लेट हो तो इंजन की लाइफ घटती है। यानी इंजनों के लिए मेन क्या है? सर्विसिंग। और सर्विसिंग में मेन क्या है? इंजन ऑयल। यानी कि इंजन ऑयल इंजन की जान है। तो ये जो जान बना हुआ बैठा है इंजन ऑयल, क्या ये अपने आप इंजन में घूमता है? नहीं, इसको ये रिजर्व रहता है एक चैम्बर में और इसको घुमाता है एक ऑयल पंप। ऑयल पंप कितना सही घुमा रहा है, कितना नहीं घुमा रहा है, उसको एक स्विच के द्वारा मॉनिटर किया जाता है, जिसको बोलते हैं oil pressure स्विच। वो कितना सही घुमा रहा है कि नहीं घुमा रहा है, वो स्विच हमें बता देता है कि इंजन ऑयल किस तरीके से घूम रही है, किसको नहीं घूम रही है, और उसको सबको ऑपरेट करता रहता है ईसीयू। अब आपको भी पता है कि इंजन ऑयल इंजन में क्यों ज़रूरी है, क्योंकि इंजन के अंदर बहुत सारे बेयरिंग हैं, बहुत सारे कंपोनेंट्स पार्ट हैं, जिसको ऑयल नहीं मिलेगा टाइम से या सही प्रेशर से नहीं मिलेगा तो इंजन सीज हो जाएगा। इसलिए ईसीयू सारे ऑयल सप्लाई को मॉनिटरिंग करता रहता है। और ये ऑयल की सप्लाई ठीक नहीं रहेगी तो डैशबोर्ड में जला के हमें बता देगा कि ये सप्लाई ठीक नहीं है। अब इसमें थोड़ा सा ये है कि जिसने ध्यान दे लिया इस चीज़ को वो तो बच गया, लेकिन जिसने नज़र अंदाज किया तो उसका इंजन सीज हो जाना है। इसीलिए ये जो लाइट है बहुत ज़्यादा सीरियस और बहुत ज़्यादा खतरनाक होती है। अब थोड़ा हम डीपली पहुंचते हैं इसके बारे में। कई बार होता है कि ये जो लाइट आ रही है तो किसी का इंजन सीज हो जाता है, किसी का बच जाता है। तो हम ये जान लेते हैं कि किसका इंजन सीज होता है और किसका बच जाता है। सबसे पहले ये जानते हैं किसका इंजन सीज होता है। यदि गाड़ी के अंदर इंजन ऑयल कम है और उस कंडीशन में लाइट आ गई तो इंजन सीज हो जाना है। गाड़ी का जो ऑयल फिल्टर है वो पूरी तरीके से चोक है, उस कंडीशन में लाइट आ गई तो इंजन सीज हो जाना है। कहीं से चैम्बर फट गया और उस कंडीशन में लाइट आ गई तो इंजन सीज हो जाना है। या फिर ऑयल पंप जो होता है, ऑयल पंप खराब हो जाए, उसका चैन टूट जाए, उसकी गरारी टूट जाए, या फिर किसी कंडीशन बस ऑयल पंप खराब हो जाए, तो उस कंडीशन में यदि लाइट आए तो इंजन सीज हो सकता है। अब जान लेते हैं कि ये जो लाइट आती है तो किसी का इंजन बच जाता है, तो ऐसा क्यों होता है, उसका इंजन क्यों बच जाता है? तो ये समझिए, यदि ये लाइट आ गई और उस गाड़ी का oil pressure स्विच, ऑयल की सप्लाई को मॉनिटरिंग करने वाला जो oil pressure स्विच होता है वो स्विच खराब हो जाए, यानी सप्लाई तो हो रही है प्रॉपर, लेकिन स्विच जो मॉनिटरिंग कर रहा है वो खराब है, वो हमें बता नहीं पा रही है कि सप्लाई ठीक है कि खराब है, तो जो स्विच खराब हो उस केस में भी लाइट आती है तो इंजन सीज नहीं होगा। दूसरा, उस स्विच का वायरिंग टूटा हो और उस केस में लाइट आए तो इंजन बच जाएगा। तीसरा, यदि ईसीयू खराब हो ईसीयू की सिग्नल को नहीं ले रहा हो तो भी आपका इंजन सीज नहीं होगा उसके लाइट आने से। और चौथा, आपका मीटर में ही प्रॉब्लम हो और वो लाइट आ रही हो और आपका इंजन उस कंडीशन में सीज नहीं होगा। तो समझ गए किसका इंजन सीज होगा किसका नहीं होगा। अब ये लाइट वार्निंग लाइट आ गई तो हम कैसे जाने कि ऑयल सप्लाई सिस्टम खराब है या ऑयल मॉनिटरिंग सिस्टम खराब है। दोनों अंतर है, एक ऑयल सप्लाई सिस्टम है, दूसरा उस सप्लाई को मॉनिटरिंग करने वाला सिस्टम है। तो ये लाइट आने के बाद हम कैसे जाने कि मॉनिटरिंग सिस्टम खराब है या सप्लाई सिस्टम खराब है। तो हमने क्या करना होगा, सिंपली चाहे ऑयल स्विच खोलना होगा या फिर टैपिट कवर का ढक्कन खोल के देखना होगा कि ऑयल ऊपर चढ़ रहा है कि नहीं चढ़ रहा है। oil pressure स्विच भी खोलेंगे तो जब स्टार्ट करेंगे तो बहुत तगड़ा प्रेशर आएगा, यदि हाथ लगाएंगे तो आपका हाथ रुकेगा नहीं, इतना तगड़ा प्रेशर आएगा। तो इससे समझ में आ जाएगा कि ऑयल सप्लाई बिल्कुल सही है, हमारा मॉनिटरिंग सिस्टम खराब है। यदि ऑयल स्विच खोल दिए, सेल्फ लगा रहे हैं, गाड़ी स्टार्ट कर रहे हैं और वहाँ से ऑयल नहीं आ रहा है, तो आपका मॉनिटरिंग सिस्टम सही है, ऑयल की सप्लाई सिस्टम खराब है। अब हम ये जान लेते हैं कि यदि चलती गाड़ी में ये लाइट आ जाए तो हम क्या करें। आखिर बहुत सारे लोगों को पता ही नहीं होता कि क्या करें, या फिर किसी मैकेनिक के पास भी गाड़ी आई है और ये वार्निंग लाइट आ रही है तो अब हम क्या स्टेप करें, क्या करें, तो उस पर डिटेल में जानते हैं। जब भी गाड़ी चल रहे हो और ये लाइट आ जाए, दिख जाए, तो हमने ये देखना कि किस कंडीशन में लाइट आ रही है। कई बार होता है लाइट आ रही है आइडल कंडीशन में, हल्का सा रेस दिए लाइट चली गई, तो उसमें घबराने वाली बात नहीं है। लेकिन वो कंटिन्यू लाइट आ रही है, रास्ते में है, तो हम क्या करें। तो सबसे पहले करिए पहले गाड़ी को बंद। कुछ भी काम करने से पहले गाड़ी को बंद कर दीजिए और गेज से ऑयल चेक कीजिए। उसका गर्म ठंडे का कोई चक्कर नहीं होता, ऑयल कभी भी आप चेक कर सकते हैं, चाहे गाड़ी हीट हो या कूल्ड हो। तो इंजन ऑयल गेज से चेक कीजिए कि इंजन ऑयल पूरा है कि नहीं है, पहली। दूसरी चीज़ कि नीचे से लेट के देखिए कि कहीं से गाड़ी ठुकी तो नहीं है, गाड़ी का कोई इंजन ऑयल लीक तो नहीं कर रहा है, ठीक है। और तीसरी चीज़ कि ऑयल जो आपका है, इंजन ऑयल है, गिरिश तो नहीं बना हुआ है। यदि आपका गाड़ी में ऑयल पूरा है, कोई लीकेज नहीं है, तो आराम आराम से मिस्त्री के पास जा सकते हैं। लेकिन आपके दिखता है कि कहीं फूटा हुआ तो तुरंत ही उसको टो करके मैकेनिक के पास लेके जाइए, चाहे जितना खर्चा हो। यदि गाड़ी स्टार्ट करके लेके गए तो आपका इंजन ख़त्म है, डेड है। और गिरीश बना हुआ है तभी भी मैं कहूँगा आपको गाड़ी नहीं चलानी है। गिरीश बना हुआ है तो, तो भी गाड़ी को टो करके मैकेनिक के पास लेके जाना है, गाड़ी नहीं चलानी है। आपको किस कंडीशन में गाड़ी चलानी है ये लाइट आने के बाद, आपका ऑयल पूरा होना चाहिए, टैपिट कवर का ढक्कन खोल के देख लीजिए ऑयल ऊपर आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ठीक है। और तीसरी चीज़, कोई चैम्बर वम्बर ठुका ना हो, नीचे से कोई लीकेज ना हो। इस कंडीशन में गाड़ी चला सकते हैं। यदि आपको लगता है ऑयल कम है तो टॉपअप करके भी गाड़ी चला सकते हैं, लेकिन बिना ऑयल के कहीं चैम्बर फूटा हुआ है तो, ऑयल ग्रीस बना हुआ है तो बिल्कुल भी गाड़ी नहीं चलाएं, इसको टो करके दुकान तक लेके लेके जाएं, नहीं तो इंजन सीज कर देगा। और इसीलिए सबसे ज़्यादा खतरनाक ये वार्निंग लाइट माना जाता है कि इंजन ऑयल की जो सप्लाई है उसको प्रॉपर ही नहीं है इंजनों के लिए, इसलिए प्रेशर लो की वार्निंग लाइट आ रही है और वो इंजनों के लिए बहुत ज़्यादा घातक है। अब इस स्विच से रिलेटेड और कोई क्वेश्चंस है तो मुझे शेयर कीजिए। यदि आपको लगती है कि जानकारी थोड़ा बहुत अच्छा है तो लाइक करके शेयर वेयर कर दीजिए अप, अपने यार दोस्तों को, जो भी कोई जान जानकार आदमी है आपके जानने वाला तो उसको शेयर कर सकते हैं बस। यदि आपको लगता है कि इन्फॉर्मेशन बिल्कुल भी सही नहीं है और ये वीडियो बिल्कुल सही नहीं है, इन्फॉर्मेशन है, तो डिसलाइक ज़रूर मार दीजिएगा, क्योंकि मुझे भी पता पड़ेगा, मैं थोड़ा सा और अपडेट करने की कोशिश करूँगा। ये छोटा सा इन्फॉर्मेशन था जो आपको देना था। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए पहले तो आप खुश रहिए, दूसरा स्वस्थ रहिए और तीसरा सावधानी बहुत ज़रूरी है। चाहे गाड़ी चला रहे हो, कहीं हो, कोई बिजनेस में हो, किसी भी धंधे हो, सावधानी बहुत ज़रूरी है। खुश रहिए, स्वस्थ रहिए और सावधान रहिए।